नमस्कार, Capital TV का खास शो बात तो चुभेगी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज बताऊंगी एक ऐसी बात जो दिल्ली के मुख्यमंत्री को बड़ा चुभेगी, Arvind Kejriwal के दिल पर लगेगी और आम आदमी पार्टी के भी साजिश का पर्दाफाश करेगी, क्योंकि आज नहीं तो कल kejriwal की गिरफ्तारी पक्की है। Arvind Kejriwal जितने भी बहाने बना ले, ईडी समन की अनदेखी कर ले, पर अब kejriwal की कोई दलीलें काम नहीं आएगी, कोई बहाना नहीं चलेगा, क्योंकि अब ईडी ने भी एक्शन प्लान तैयार कर लिया है Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करने का। तो अब पूछताछ नहीं, सीधे गिरफ्तारी होगी। पर वो कैसे, बताएंगे आज आपको अपने इस खास शो में, जो बात kejriwal और पूरी की पूरी आम आदमी पार्टी को बड़ा चुभेगी। राजनीति में छवि बनाने और छवि चमकाने के लिए राजनीतिक दल कई तरीके अपनाते हैं। अलग-अलग तरीकों के द्वारा नेता जनता के बीच अपने आप को और अपनी पार्टी को ले जाते हैं। कोई जन कल्याण की बातें करता है, कोई गरीबी हटाने की बातें करता है, कोई क्रांति करने की बातें करता है, लेकिन Arvind Kejriwal अलग ही मिट्टी के बने हैं। झूठ बोलना कोई kejriwal से सीखे, अपनी वाहवाही लूटना कोई kejriwal से सीखे, और भ्रष्टाचार के मामले में kejriwal जी ने तो कांग्रेस पार्टी को भी पीछे छोड़ दिया है। ये आप भी जानते हैं कि kejriwal सरकार में भ्रष्टाचार की लिस्ट काफी लंबी है, बताना शुरू करूं तो कई घंटे लग जाएंगे। पर शराब घोटाला ये एक ऐसा घोटाला है जो अब kejriwal को उनके शीश महल में रहने नहीं देगा। आज नहीं तो कल kejriwal अपने शीश महल की ऐसो आराम की जिंदगी छोड़कर तिहाड़ जेल का आनंद लेंगे, क्योंकि इस घोटाले में kejriwal बुरे फंसे हैं। अब kejriwal का बचना मुश्किल है और जांच एजेंसियों के पास सबूत है और इन्हीं सबूतों के आधार पर ईडी kejriwal को बार-बार समन कर पूछताछ के लिए बुला रही है। पर kejriwal ने ईडी की समन को दरकिनार कर दिया। तीन-तीन बार ईडी kejriwal को समन भेज चुकी है, पर kejriwal अब तक ईडी के सामने पेश नहीं हुए। अब ऐसे में ईडी kejriwal को समन नहीं, सीधा गिरफ्तार करेगी, जिसकी तैयारी चल रही है। तो kejriwal इन दिनों सारे कामकाज छोड़कर विपश्यना करने पंजाब पहुंचे हैं। पंजाब के होशियारपुर ऊना रोड पर गांव महिला वाली से आनंदगढ़ की ओर जाने वाली सड़क पर स्थित धमधज विपश्यना केंद्र है। खबरों के मुताबिक kejriwal वहीं पर मौजूद हैं। दस दिनों का उनका ये कार्यक्रम था जो अब तीस दिसंबर तक चलेगा और उम्मीद है kejriwal तीस की रात या इकतीस को अपने विपश्यना शिविर से वापस दिल्ली लौट आए।
पर kejriwal जैसे ही लौटेंगे उनकी परेशानी दोगुनी होने वाली है, क्योंकि अब शराब घोटाले को लेकर kejriwal का कोई बहाना नहीं चलने वाला। 3 जनवरी को ईडी ने kejriwal को समन कर बुलाया है। इससे पहले ईडी ने 21 दिसंबर को kejriwal को पेश होने के लिए कहा था, लेकिन kejriwal पहले ही ध्यान के बहाने होशियारपुर पहुंच गए और जब पहला समन भेजा गया था तो kejriwal ने चुनाव का बहाना बनाया था। पर अब ना चुनावी बहानेबाजी काम आएगी और ना ये बहाना चलेगा कि वो दिल्ली से बाहर है। 3 तारीख को kejriwal को ईडी के सामने पेश होना ही होगा और अगर kejriwal ईडी के सामने पेश नहीं होते हैं तो ईडी बड़ा कदम उठाएगी, क्योंकि तीन-तीन बार kejriwal को ईडी समन भेज चुकी है और अगर kejriwal ईडी के सामने यूं ही पेश नहीं होते रहे, ईडी समन को इग्नोर करते रहे, तो kejriwal का जेल जाना वैसे भी पक्का है, क्योंकि ईडी के पास समन की बार-बार अनदेखी करने पर कार्रवाई के अधिकार है। तो आपको ये बताते हैं कि अगर 3 जनवरी को भी kejriwal ईडी के सामने पेश नहीं होते हैं तो क्या होगा, ईडी का अगला कदम क्या हो सकता है, बताते हैं आप। दरअसल पीएमएलए की धारा 19 के तहत ईडी को यह अधिकार है कि लगातार 3 बार समन के बाद भी अगर कोई आरोपी पूछताछ के लिए उपस्थित नहीं होता है तो ईडी उसे गिरफ्तार कर सकती है। मतलब prevention of money laundering act यानी पीएमएलए के तहत बुलाया गया कोई व्यक्ति 3 बार पेशी से बच सकता है। इसके बाद एजेंसी उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट यानी एनबीडब्ल्यू की मांग करते हुए कोर्ट का रुख कर सकती है। पीएमएलए के तहत ही kejriwal का मामला भी आता है। एनबीडब्ल्यू अदालती आदेश है, इसमें व्यक्ति को एक तय तारीख और समय पर एजेंसी के सामने पेश होने के लिए कहा जाता है। अदालत के इस आदेश की अवहेलना पर kejriwal की गिरफ्तारी हो सकती है। मतलब साफ है कि kejriwal अगर 3 जनवरी को ईडी के सामने पेश नहीं होंगे तो ईडी कोर्ट जाएगी, गैर जमानती वारंट की मांग करते हुए kejriwal को गिरफ्तार करेगी। क्योंकि एक बार नहीं बल्कि तीन-तीन बार ऐसा हो चुका है जब kejriwal को ईडी समन कर पूछताछ के लिए बुला चुकी है। वैसे ईडी के सामने और भी विकल्प है, मसलन वो सैद्धांतिक तौर पर तब तक नोटिस जारी करता रह सकता है जब तक सीएम kejriwal उसका पालन नहीं करते हैं। इसके अलावा जांच अधिकारी उनके आवास पर जाकर भी पूछताछ कर सकते हैं। अगर उनके पास ठोस सबूत है और उन्हें अपने सवालों के संतोषजनक जवाब नहीं मिलते हैं तो वो गिरफ्तारी कर सकते हैं। sanjay singh का मामला अगर आपको याद होगा तो गौर कीजिएगा, sanjay singh को भी ईडी घर से उठाकर ले गई थी। सुबह सुबह ईडी ने sanjay singh के घर पर धावा बोला था। सुबह से लेकर शाम तक पूछताछ हुई थी, जांच पड़ताल की गई थी और ईडी के पास पुख्ता सबूत थे, जिस वजह से ईडी ने sanjay singh को गिरफ्तार किया था।
और ठीक इसी तरह से भी kejriwal को ईडी गिरफ्तार कर सकती है। शीश महल में जाकर सीधा ईडी kejriwal से पूछताछ कर सकती है। अब देखना होगा kejriwal विपश्यना से वापस आते हैं तो ईडी समन को लेकर क्या फैसला लेते हैं, क्योंकि अब तक जिस तरह से kejriwal के नेताओं की तरफ से बयान सामने आ रहे हैं उससे तो लग नहीं रहा कि इस बार भी kejriwal ईडी के सामने पेश होंगे। समन को राजनीति से प्रेरित बताएंगे। वैसे kejriwal ने विपश्यना से आने के बाद के लिए कुछ प्लान्स जरूर बना लिए हैं, जिसका बहाना kejriwal ईडी के सामने पेश कर सकते हैं। खबर है कि लोकसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी ने गुजरात में तैयारी शुरू कर दी है। पार्टी ने इसके लिए प्लान बना लिया है। जानकारी के मुताबिक 7 जनवरी को दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal और पंजाब के सीएम भगवंत मान गुजरात जाएंगे। उसके बाद पंजाब दौरे की भी खबर है। तो हो सकता है कि kejriwal ईडी के सामने एक बार फिर से चुनाव का बहाना बनाए, पर ईडी kejriwal को बार-बार मौका नहीं देगी, ये बिल्कुल साफ है, क्योंकि शराब घोटाले में जांच एजेंसी लगातार एक्शन में है, नए-नए खुलासे भी हो रहे हैं। manish sisodia, sanjay singh का तो जेल से बाहर आने का कोई रास्ता भी नहीं बचा है। तो वहीं असली मास्टरमाइंड को पकड़ने के लिए ईडी तैयारी में जुटी है और जब तक मास्टरमाइंड को ईडी गिरफ्तार नहीं कर लेती तब तक ये जांच पूरी नहीं होगी और ऐसे में ईडी समय बर्बाद करना नहीं चाहती। अब जाते-जाते आपको ये भी बताते हैं कि आखिर शराब घोटाले में जांच की आंच kejriwal तक कैसे पहुंची है। आपको याद होगा कि समीर महेंद्रू की गिनती देश में शराब के चर्चित कारोबारियों में होती है। समीर महेंद्रू इंडोस्पिरिट कंपनी के एमडी है। वो वर्ष 2013 में भ्रष्टाचार के मामले में दो अफसरों के खिलाफ सीबीआई के मुख्य गवाह थे। पिछले वर्ष सितंबर में ईडी ने दिल्ली सरकार की नई आबकारी नीति में भ्रष्टाचार के मामले में समीर महेंद्रू को गिरफ्तार किया था। गिरफ्तारी से पहले उनसे ईडी ने कई दौर की बातचीत की थी। महेंद्रू का नाम आबकारी नीति घोटाले में मुख्य आरोपी के रूप में था। समीर महेंद्रू पर कथित तौर पर सिसोदिया के दो करीबी लोगों को करोड़ों का अवैध भुगतान करने का आरोप था। जांच एजेंसी द्वारा कहा गया था कि महेंद्रू उन व्यवसायियों में से एक थे जो दिल्ली सरकार की आबकारी नीति तैयार करने से जुड़ी गड़बड़ियों में शामिल थे। अब दिल्ली शराब घोटाले के मुख्य आरोपियों में से एक यानी समीर महेंद्रू को किए गए वीडियो कॉल के बाद Arvind Kejriwal सवाल की जांच में फंस चुके हैं। अब सवाल ये है कि ईडी की चार्जशीट में Arvind Kejriwal और शराब कारोबारी समीर महेंद्रू के बीच हुई जिस कॉल की बात कही गई है, उसमें दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal और समीर महेंद्रू के बीच में क्या-क्या बातचीत हुई। दरअसल चार्जशीट में ईडी ने आरोप लगाया कि दिल्ली शराब घोटाले के एक आरोपी विजय नायर ने शराब कंपनी इंडोस्पिरिट के एमडी समीर महेंद्रू की दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal से बात कराई थी। ये बातचीत विजय के फोन से किए गए फेस टाइम वीडियो कॉल से की गई थी। ईडी ने चार्जशीट में दावा किया कि kejriwal ने समीर महेंद्रू से कहा कि विजय नायर मेरा लड़का है, आपको उस पर भरोसा करना चाहिए और उसके साथ काम करना चाहिए। मतलब kejriwal इस घोटाले में पूरी तरह से फंस चुके हैं, वो इन्वॉल्व है और इतना बड़ा घोटाला kejriwal के सामने हुआ जिसमें उनके साथ नेताओं के साथ साथ kejriwal भी जुड़े रहे। मतलब खुद तो घोटाले का पैसा कमाया ही, साथ में सबको कमवाया, तो कैसे बच सकते हैं kejriwal? अब जांच पड़ताल होगी, kejriwal जेल पक्का जाएंगे। अब कोई बहाना kejriwal का नहीं चलेगा। ईडी अब पूछताछ नहीं, सीधा गिरफ्तार करेगी। इस पे आप अपनी राय कमेंट कर जरूर लिखें। आज के हमारे शो बात तो चुभेगी में फिलहाल इतना ही। कल किसी और मुद्दे के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।